हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए बहुत ही बड़ी खुशबरी ले करके आया हूँ जो की है हमारी ट्रेन 18 के बारे में जिसे की अब हम वंदे भारत एक्सप्रेस भी कह सकते हैं जी हां दोस्तों आप लोगों ने सही सुना ट्रेन 18 का नया नाम अब होगा वंदे भारत एक्सप्रेस इसे रेलवे ने रिपब्लिक डे के लिए अपने यात्रियों को तौफे के रूप में वंदे भारत एक्सप्रेस नाम दिया है हाली में आप लोगों ने सुना होगा कि ट्रेन 18 के ट्राइल रंस चल रहे थे और ये क्लिरेंस के लिए रुकी हुई थी अभी फ्राइडे के दिन ही ट्रेन 18 को EIG क्लिरेंस मिल चुकी है जिसे हम इलेक्रिकल इंस्पेक्टर टुदा गवर्मेंट क्लिरेंस भी बोलते हैं EIG क्लिरेंस ये ट्रेन 18 को मिल चुकी है EIG क्लिरेंस मिलते ही रेल्वे ने तुरंत फैसला लिया कि फरवरी के सेकेंड वीक तक ट्रेन 18 को चलाया जाएगा वंदे भारत एक्स्प्रेस नई दिली से वारा नसी के बीच चलेगी बीच में इसका स्टॉप होगा कानपूर और इलहाबाद ट्रेन में modern high-speed coaches का यूज किया गया है ट्रेन के बायो टॉलिट्स को एरो प्रेन के standard का बनाया गया है ट्रेन के doors automatic है ट्रेन complete GPS enable train है और आप चलती ट्रेन में ट्रेन के real-time location और आने वाले स्टेशन की जानकारी ले पाएंगे दोस्तों वंदे भारत एक्सप्रेस को नई दिली से वारांसी के बीच 160 किलोमेटर पर आर की स्पीड लिमिट मिल चुकी है तो यह 160 किलोमेटर पर आर को छुएगी और आप दिली से वारांसी के बीच की यात्र को महज 8 घंटे में पूरा कर पाएंगे यह एक बहुत ही शांदार तोफ़ा है रिपब्लिक डे का देशवाशियों को और मैं उम्मीद करता हूँ जल्द ही ट्रेन 18 की बुकिंग शुरू हो जाएगी आप लोग रेलवे की ओफिशल साइट से जुड़े रहिए और मेरे चैनल की कम्यूटी पोस्ट को भी फॉलो करते रहिए जैसे ही ट्रेन 18 की बुकिंग स्टार्ट होगी मैं आप लोग के लिए एक वीडियो लेकर या फिर मैं अपनी कम्यूटी पे पोस्ट कर दूँगा और जैसे ही ट्रेन 18 की बुकिंग स्टार्ट होती है आप टिकेट्स बुक कर सकते हैं तो दोस्तो ये थी अपडेट ट्रेन 18 हमारी वन्दे भारत एक्स्प्रेस को लेकर के मैं काफी एक्साइटेड हूँ ट्रेन 18 के रन को देखने के लिए और ये किस प्रकार की सेवाएं पहुचा पाएगी यात्रियों को और यात्री इससे कितना संत्योस रहते हैं इस चीज को जानने के लिए तो बने रही है चैनल के साथ हम आने वाले वीडियोज में ऐसे फिर मिलते रहेंगे तब तक कि लिए जैहन दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो सब्स्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाईए ताकि आपको ऐसी लेटस वीडियो मिलती रहें थैंक्यू फर वाचिंग